यह बात कर देते हैं आप सम्विधान के शुरूतू की क्यों की जिसे मैंने आपको पहले ही बताया लगबक 60 देसों के सम्विधान सभाग के द्वारा अध्यान किया गया और उसके अध्यान के बाद जो चीजे हमें हमारे हिसाब से अच्छी लगी उन चीजों को हमने ले लि रिया है और क्या क्या वो लिया है बहुत एंपोर्टन हो जाता सुपर एंपोर्टन है बहुत पूछा जाता है चलि देखते हैं मुथे सबसे पहले तो जो लिया है जिस प्रकार की सरकार राज्यों के अंदर केंदर केंदर और जो मशीनरी है वो जो दिखाई दीती है जो नहांचा दिखाई दीता है जो फ्रेमवर्क है वो यहीं से लिया गया है तो क्या क्या लिया है संगीय तंत्र लिया है संगीय तंत्र क्या होता है जब एक सरकार केंदर में रहे एक सरकार राजे में रहे उसको कहा जाता है संगी तंत्र तो संगी तंत्र लिया है राज़पाल का कार्या ले लिया है जिसे के राज़पाल होता है राज़व के अंदर और राज़व का प्रसासनिक मुखिया जो राज़पाल होता है वो कामी है वो कहां से लिया है वो वी सी से लिया है नियाय पले का हमने इसी से लिया है जो हमारी वर्तमान में लोग से वायोग लिया है इस तरह से देखा जा तो लगबख 70% जो हिस्साय वो लिया है 12 सासन लेती है 1935 से चलिए अब देखते हैं ब्रिटिस के समयधान से ब्रि परिसद होती है और वो मंत्री परिसद जो होती है लोकसभा के प्रती जम्यदार होती है ठीक है और संसदी सासन परणाली के अंदर जो मंत्री परिसद होती है वो लोकसभा के प्रती जम्यदार होती है जब तक लोकसभा में संबंधित पार्टी को बहुमत होगा तब तक ही व ली वो है ली हमने विधी का सासन विधी का सासन का मतलब होता है कि भीया कानून का साशन होगा कानून जो कहेगा वो यहाँ पर होगा ऐसा नहीं कि कल से कुछ की भी कह दे और वो मान दिये जाएगा वैसा नहीं चलेगा जो कानून कहेगा उसी को हमें follow करना होगा उसी को हमने मानना होगा और लोकसभा और विधान सभा के प्रती मंत्री मंडल का सामुई को उतरदाई तो जो मैंने आपको पहले बता दिया लोकसभा के प्रती और विधान सभा के प्रती जो जिसे विधान सभा राज्यो के अंदर होती है तो राज्य का जो मंत्री मंडल होता है वो विधान सवा के प्रती उतरदाई होता है और लोग सवा के प्रती जो केंदर का मंत्री मंडल होता है वो लोग सवा के प्रती सामुई ग्रूप से उतरदाई होते हैं तो यह हमने लिया है कहा से बिटेन से मंत्री मंदल प्रणाली ज एकल नागरिकता यानि कि हमारे हाँ एक ही नागरिकता है भारत की एक मातर नागरिकता यदि आप भारत के नागरिक हैं तो आपको मद्द प्रदेश की या उत्तर प्रदेश की या केरल की या तेमिलनाडू की या कहीं और की दूसरी नागरिकता लेने के विशक्ता नहीं है जैसा कि अमेरिका के अंदर है, अमेरिका के अंदर क्या होता है, आपको एक तो अमेरिका की सिटिजन से प्लेनी पड़ती है, और दूसरी संबंधित जिस राज्य में आप रहें, जैसे आप कैलिफोर्निया में रहें, तो कैलिफोर्निया के आपको सिटिजन से प्लेनी लेकि तो दोहरी नागरिकता है, हमारे हैं क्या है, एक ही नागरिकता है, आप भारत में के नागरिक हैं तो आप चाहें महाराश में रहें, राइस्थान में रहें, पंजाब में रहें, मद्प्रदेश में रहें, कहीं भी रहें और उससे कोई भी फरक नहीं पड़ने वाला, फिर हमने क्या लिया है संसद ये विशेशाधिकार सुतंतरता लिया है कि जो हमारे संसद होते हैं जो MP होते हैं या MLA जो होते हैं राज्यों के अंदर उनको कुछ विशेशाधिकार प्राप्त होते हैं तो उन विशेशाधिकारों को कहा से लिया है बिटेन से के समिधान से ल लिया है हमने नाम मात्र की कारेपालिका यानि कि जो रास्ट पती होता है वो नाम मात्र की कारेपालिका होता है उसके पास एक्चुल पावर्स नहीं होती एक्चुल पावर्स जो होती है वो मंत्री परिसत के पास होती है यह हमने कहां से लिया है यह भी प्रटेंस लिया है औ यदि किसी ने कुछ अपराद किया है तो कानून के सामने वो बराबर है उसको इस तरीके से नहीं देखा जाएगा कि ये राष्टपती है तो इसको या ये प्रधान मंत्री है या एक बड़ानेता है या ये पैसे बाला है तो उसको दूसरी तरीके से ट्रीट करेगा कानून सभी को समान तरीके से ट्रीट करेगा और समान तरीके से अधिकार देगा तो ये विधी के समक्ष समानता है और ये नुच्छे चौदा में वर्नित है वहीं अमेरिका की समिधान से बात करें फंडमेंटल राइट्स दिये गए हैं तो ये फंडमेंटल राइट्स जो है ये हमने लिए हैं अमेरिका के सम्विधान से वही नियाय पालिका की सुत्मतरता जो है जूडिशिरी की जो फ्रिडम और जूडिशिरी है वो भी हमने अमेरिका के सम्विधान से लिए है अमेरिका के सम्विनान में जूडी जो है नियाई पालिका ही सरवोच्च है लेकिन हमारे हैं नियाई पालिका अपने छित्र में सरवोच्च है जबकि जो व्यवस्था पिका है वो अपने छित्र में सरवोच्च है और दोनों के बीच में सांदार शावंदे किया गया है लेक कहता है कि यदि कोई कानून बना है तो जो न्यायले है वो उसको देख सकता है उसको रिवीव कर सकता है और यदि वो संविधान के अनुसार नहीं है तो न्यायले उस चीज़ को मना कर सकता है डिनाय कर सकता है कि आप ऐसा नहीं कर सकते साथ में लिखित संविधान क्योंकि ज जिस प्रकार से उपराश्ट पती हमारे यहां जो अपरहूस होता है राजसभा का पदिन सभापती होता है उसी प्रकार की प्रकार की प्रकार अमेरिका में भी है अमेरिका का जो सभापती होता है वो प्राश्ट पती तो प्राश्ट पती का पद हमने लिया है वो अमेरिका से लिया है राष्ट पती पर महाभियोग की प्रक्रिया राष्ट पती को किस परकार से हटाया जाता है ये प्रक्रिया भी हमने कहां से लिया अमेरिका की सम्विधान से वही सरवोच नयाले का संगठन की सरवोच नयाले में कौन जिसमों की नयाधीस होता है फिर उसके नीचे न नहीं लगा है अनुचे तीन सो साथ ये भी हमने कहां से लिया है अमेरिका के सम्विदान से अब है आएरलेंड के सम्विदान की तो आएरलेंड के सम्विदान से जो हमें सब्से इंपॉर्टेंट सुपर DOWN सीज्टि जी इ ripe और है राज के बारे में विस्तार से बात करेंगे साथ में राष्टपती के निर्वाचक मंडल की व्यस्ता यानि राष्टपती का जो चुनाओ होता है राष्टपती के चुनाओ में कौन बोड डालेगा ये व्यस्ता जो हमने ली है वो ली है आरलेंड के सम्विधान से यानि कि जो राश्ट्रपती के चुनाव में बोड डालते हैं निर्वाचिस सदश्य सभी विधान सभा के निर्वाचिस सदश्य और लोगसभा राजसभा के निर्वाचिस सदश्य यानिकि जो एलेक्टेट मेंबर्स होते हैं लोगसभा के राजसभा के और विधान सभा के ये इसमें च कनाडा के समिधान की बात करें, तो कनाडा के समिधान से ससक्त केंदर के साथ संगीय व्यवस्था और संगात्मक विशिष्चाएं हमने यहां से ली है, क्व केंदर ससक्त के जिसे, ज Haben Central Government को हमने काफी ससक्त बनाया है और जो राज होते हैं उनको थोड़ा सा उतना सरक्ति नहीं बनाया है तो इस प्रकार से एक संगी व्यवस्था के राज में अलग सरकार केंदर में अलग सरकार लेकिन उसके बाद भी अगर कुछ शक्तियां से इस रह जाती है जिनका थीनों सुचियों में उल्लिक नहीं हैं तो वो सारी के सारी सक्तिया केंदर यह सेंट्रल गवर्वर्मेंट के पास होगी है और ये किसे कहलाती है आवशिश सक्तियां और इन आवशिश सक्तियों को केंदर के पास रखने के वस्ता कनाड़ा के समिधान से लिए गई है साथ में केंदर के द्वारा जो राज्यों के अंदर राजपाल के न्युक्ति होती है वो भी हमने कनाडा के सम्विधान से लिए है और उच्टम नियाले का परामर्सी निया इंदर्देशन या उच्ट नियाले जो राष्टपती को परामर्स देता है वो जो ची लिए वो भी कनाड़ा के सम्मिधान से लिए है और प्रस्तावना की नहित भासा ध्यान दीजेगा प्रस्तावना के अंदर जो भासा है जो लेंगवेज है और भावना है वो जब हमने भासा लिए है जबकि प्रस्तावना USA के सम्मिधान से लिए है अमेरिका के सम्मिधान से प्रस्तावना ली गई है और प्रस्तावना की भासा जो ली गई है वो ऐस्त्रेलिया के समधान से ली गई है केंद्र और राज के बीच में सकतियों का विभाजन यह हमने आस्ट्रेलिय से लिया है संसत के दोनों सदनों की संयुक्त बैठल जो होती है वो विवस्ता आस्ट्रेलिया के समिधान से ली गई है वहीं जर्मनी के बाईमर समिधान की बात करें तो आपातकालीन जो विवस्ता है पातकाली में जो राष्टपदी को इस्पेशल पावर्स पराप्त हो जाती है और इस प्रकार से कुछ मूल अधिकार निलमित कर दी जाते हैं तो वो सारी सक्तिय हैं जो हमने लिए है वो जर्मनी के समयधान से लिए है जो पूर्व सोबियत संग है जो वर्तमान का रूस है उससे हमने मूल अधिकार हमारे लिए गए है और बहुत ही इंपोर्टेंट सुरी माफ़ी जगा मूल करता भी लिए गए हैं और ये सुपर इंपोर्टेंट है अनुछेद 51 काम है वहीं जापान के समयधान की बात करें तो जापान के समयधान से लिए है विदी द्वारा इस्थापित प्रक्रिया यानि कि कानून जो होगा वही जो जिस तरीके से कानून कहता उसी तरीके से किसी भी काम को किया जा सकता है तो ये जो प्रक्रिया ली है हमने विधी द्वारा इस्थाफित प्रक्रिया ये ली है जापान के सम्विधान से और ये विधी द्वारा इस्थाफित प्रक्रिया जो सब्द आया है वो अनुचेद 20 में आया है जिसमें कहा गया है कि विधी द्वारा इस्थाफित प्रक्रिय राष्टाद्यक्ष या राष्ट्रपती जब elected होता है यानि कि उसका चुना होता है तो वो बेज कहलाता है गणतंत्र लोगतंत्र क्या होता है लोगतंत्र चीज़े लग होती है लोगतंत्र में जो सरकार होती है उसको जनता चुनती है लेकिन कई बार यह होता है कि सरकार तो स्वतंतरता, समानता और बंदुता का आदर्स एक हमने निश्यत किया है कि हमारे देश में हमारी स्वतंतरता होगी कुछ समानता होगी और लोगों के अंदर बंदुता होगी तो ये जो आदर्स है ये हमने कहां से लिया है ये भी फ्रांस के समिधान से लिया गया है वहीं दक्षण आफ्रिका के समिधान की बात करें तो दक्षण आफ्रिका के समिधान से हमने समिधान में संसोधन की प्रक्रिया को लिया है और राज सभा के सदश्यों का निरवाच्चन इसके तहट से लिया है कि राज सबाके सदश्यों का निर्वाचन आखिर कैसे होगा तो ये सारी चीज़े लिए